इस सप्ताह Qatar में आठ भारतीयों को मौत की सजा सुनाई गई और उन पर कथित तौर पर Israel के लिए जासूसी करने का आरोप लगाया गया। पूर्व नौसैनिक अधिकारी कतरी अधिकारियों के लिए एक पनडुब्बी परियोजना पर अल दहरा कंपनी के लिए काम कर रहे थे, जब उन्हें एक साल से अधिक समय पहले हिरासत में लिया गया था। विदेश मंत्रालय वर्तमान में कानूनी विकल्प तलाश रहा है और इस मामले को दूसरे देश के अधिकारियों के साथ उठाने का इरादा रखता है। भारत और Qatar के सूत्रों ने रॉयटर्स को बताया कि पूर्व नौसेना अधिकारियों पर Israel के लिए जासूसी करने का आरोप लगाया गया है और वे मौत की सजा के खिलाफ अपील कर सकेंगे। हालाँकि दोनों देशों के अधिकारियों ने समूह के खिलाफ आरोपों और आरोपों के बारे में अभी तक विस्तार से जानकारी नहीं दी है। ब्लूमबर्ग ने इस मामले से परिचित एक अनाम व्यक्ति के हवाले से कहा कि आठ लोग कतरी नौसेना के प्रशिक्षण में शामिल थे। प्रकाशन में कहा गया है कि उन्हें कथित जासूसी के लिए Qatar की प्रथम दृष्टया अदालत ने मौत की सजा सुनाई थी। हिरासत में लिए गए अनुभवी सुगुनाकर पकाला के बहनोई सी कल्याण चक्रवर्ती ने इस बीच संवाददाताओं से कहा कि आरोप पूरी तरह से झूठे और निराधार थे। ये सभी लोग 50 वर्ष से अधिक उम्र के हैं और वे अपनी आजीविका कमाने के लिए दोहा गए थे। वे जासूसी क्यों करेंगे और किस फायदे के लिए? इसलिए मैं भारत सरकार से मेरे जीजाजी और अन्य लोगों को भारत लाने का अनुरोध करता हूं, उन्हें यह कहते हुए उद्धृत किया गया। खबरों के मुताबिक नई दिल्ली अब पूर्व नौसेना कर्मचारियों को दी गई मौत की सजा के खिलाफ अपील पर विचार कर रही है। उन्होंने कहा, मौत की सजा के फैसले से हम गहरे सदमे में हैं और विस्तृत फैसले का इंतजार कर रहे हैं। हम परिवार के सदस्यों और कानूनी टीम के संपर्क में हैं और सभी कानूनी विकल्प तलाश रहे हैं। हम इस मामले को बहुत महत्व देते हैं और इस पर बारीकी से नजर रख रहे हैं। हम सभी कांसुलर और कानूनी सहायता देना जारी रखेंगे। हम फैसले को Qatar के अधिकारियों के समक्ष भी उठाएँगे। विदेश मंत्रालय ने फैसला आने के तुरंत बाद कहा था। नई दिल्ली, भारत ने Qatar की एक अदालत द्वारा आठ पूर्व भारतीय नौसेना कर्मियों को मौत की सजा सुनाए जाने के मुद्दे का समाधान खोजने के लिए चुपचाप प्रयास शुरू कर दिए हैं। हालाँकि दोनों देशों के अधिकारी शुक्रवार को इस मामले पर चुप्पी साधे रहे। Qatar के अधिकारियों ने इस मामले पर पूरी तरह चुप्पी बनाए रखी, जिसका देश की मीडिया में कोई उल्लेख नहीं हुआ। मामले से परिचित लोगों ने कहा कि Qatar के प्रथम दृष्टया न्यायालय के फैसले की एक प्रति अभी तक भारतीय पक्ष को औपचारिक रूप से प्राप्त नहीं हुई है।
विदेश मंत्रालय द्वारा गुरुवार को एक बयान जारी कर कतरी अदालत के फैसले पर गहरा आघात व्यक्त करने और सभी कानूनी विकल्पों पर विचार करने का वादा करने के बाद भारतीय पक्ष की ओर से कोई और टिप्पणी नहीं की गई। लोगों ने कहा कि मामले का समाधान खोजने के लिए राजनयिक और आधिकारिक चैनलों के माध्यम से शांत प्रयास शुरू किए गए हैं। जिन संभावनाओं पर विचार किया जा रहा है, उनमें फैसले के खिलाफ अपील दायर करना या दोषी कैदियों के स्थानांतरण के लिए 2015 में भारत और Qatar द्वारा हस्ताक्षरित समझौते का उपयोग करना है ताकि वे अपने गृह देश में अपनी सजा पूरी कर सकें। सजा पाए व्यक्तियों के हस्तांतरण पर समझौते को उसी वर्ष Qatar पक्ष द्वारा अनुमोदित किया गया था और यह Qatar के अमीर Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani द्वारा भारत की राजकीय यात्रा के दौरान हस्ताक्षरित छह समझौतों में से एक था। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाने की भी संभावना है, जैसा कि पूर्व नौसेना अधिकारी कुलभूषण जाधव के मामले में किया गया था, जिन्हें 2016 में पाकिस्तानी अधिकारियों ने हिरासत में लिया था और बाद में कथित जासूसी के आरोप में एक सैन्य अदालत ने मौत की सजा सुनाई थी। आठ लोगों के पूर्व नियोक्ता ओमान स्थित Dahra engineering and security services, जो अब बंद हो चुकी Dahra global technologies and consultancy services का मालिक है, की ओर से भी विकास के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई। दहरा ग्लोबल को इस साल मई में बंद कर दिया गया और उसकी जगह एडवांस्ड सर्विसेज एंड मेंटेनेंस ने ले ली। हिरासत में लिए जाने के समय सभी आठ लोग Dahra global technologies and consultancy services के लिए काम कर रहे थे, जो एक निजी कंपनी थी जो Qatar के सशस्त्र बलों और सुरक्षा एजेंसियों को प्रशिक्षण और अन्य सेवाएं प्रदान करती थी। ऐसा माना जाता है कि वे कतरी नौसेना में इतालवी निर्मित बौना स्टील्थ पनडुब्बियों को शामिल करने की देखरेख कर रहे।